आयोग एक महीना से पहले यानी कि चार हफ्ते बाद जो जवाब देना है उससे पहले मेरिट लिस्ट जारी करने वाला है। कहें तो ये कैसा नालायक और निकम्मा आयोग है जो कि आठ सालों से परीक्षा को लटका के रखी है, लेकिन अभी तक कंफर्म नहीं कर पाई। रोज नया पैतरा, रोज नया नौटंकी। कैसे आयोग हैं ये? आईपीएस जैसे अफसर चला रहे हैं जो 30-35 साल बिहार को सर्व किए हुए हैं, उनसे एक परीक्षा, एक कर्मचारियों की परीक्षा सही से नहीं हो पा रही है। धिक्कार है आप पर। कैसे आप अफसर रहे हुए हैं, कैसे आपने बिहार में पुलिसिंग किया होगा, मुझे तो ये सोच के अफसोस लगता है। कैसे आप आयोग हैं आप, मुझे शर्म आता है कि ऐसे आयोग जो है बिहार में बने हुए हैं और ये दावा करते हैं कि हम बिहार को आगे लेके चलेंगे। छात्रों को लड़ाने का काम कर रहे हैं। कितने छात्रों का मेरे पास मैसेज फोन आता है कि हम सुसाइड कर लेंगे, हम ये कर लेंगे, हम पागल हो जाएंगे, इतने दिनों से क्यों नहीं होगा कोई। आपके ईमानदारी पर, आपके कर्तव्य पर, सभी पर प्रश्न खड़ा करता है कि आप जैसा नालायक, आप जैसा लापरवाह आयोग अधिकारी खोजने से कहीं नहीं मिल सकता। और यही लोग हैं जो बिहार की दुर्दशा में, बिहार के पिछड़ेपन में सबसे बड़े जिम्मेवार हैं। क्वेश्चन पेपर नहीं दिया गया, आंसर की नहीं दिया गया, ओएमआर सीट स्टूडेंट कॉपी आप रंगवाते क्यों हैं फिर आप? डर क्या चीज का आपको लगता है? इसका मतलब आप धांधली करते हैं। आपको पता है कि हम लापरवाह हैं, हम नहीं सुधरने वाले हैं, हम कुछ ना कुछ गड़बड़ी करेंगे ही करेंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं the India top, मैं हूं Aadesh Puri. BSSC प्रथम इंटर स्तरीय मामला आपको बताएं कि लटकते ही जा रहा है, लेकिन जो मुझे सूचनाएं मिल रही हैं उसके मुताबिक आयोग एक महीना से पहले यानी कि चार हफ्ते बाद जो जवाब देना है उससे पहले मेरिट लिस्ट जारी करने वाला है। जो मुझे सूचना मिल रही है, हो सकता है कि बाद में प्लान उनका बदल जाए, लेकिन मुझे सूचनाएं मिल रही हैं कि जिनका काउंसलिंग हुआ है और जिनके एनसीएल को लेकर प्रॉब्लम नहीं है, उनसे संबंधित छात्रों को लेकर आयोग अपना मेरिट लिस्ट जो है वो बना के वेबसाइट पर डाल देगा। कब डालेगा अब ये समय तो नहीं पता है, लेकिन आ, सूचनाएं जो मिल रही है उसके मुताबिक ये सुनवाई, अगली सुनवाई होने से पहले ऐसा हो जाना चाहिए। और आपको बताएं कि आयोग जो है वो ऐसी परिस्थितियां पैदा कर चुका है कि आज जो सिलेक्टेड छात्र, जो काउंसलिंग में कहें तो फर्स्ट काउंसलिंग में जो शामिल हुए उनमें ही दो तीन गुट बन चुका है। जो काउंसलिंग में नहीं आए उनका एक अलग गुट बन चुका है। कहें तो ये कैसा नालायक और निकम्मा आयोग है जो कि आठ सालों से परीक्षा को लटका के रखी है, लेकिन अभी तक कंफर्म नहीं कर पाई। रोज नया पैतरा, रोज नया नौटंकी। कैसे आयोग हैं ये? आईपीएस जैसे अफसर चला रहे हैं जो 30-35 साल बिहार को सर्व किए हुए हैं, उनसे एक परीक्षा, एक कर्मचारियों की परीक्षा सही से नहीं हो पा रही है।
धिक्कार है आप पर। कैसे आप अफसर रहे हुए हैं, कैसे आपने बिहार में पुलिसिंग किया होगा, मुझे तो ये सोच के अफसोस लगता है। साढ़े सात, आप भी चार सालों से, साढ़े चार सालों से अपने हाथों में कमान रखे हुए हैं, लेकिन क्या आप भर्ती कर रहे हैं? हमेशा आयोग के सामने मुर्दाबाद, जिंदाबाद, हाई कोर्ट, गिरफ्तारी, लाठी चलना, क्या आप बहाली आप क्या कर रहे हैं? आपकी तो मैं योग्यता पर प्रश्न उठा रहा हूं कि आप कैसे, कैसे आपने बिहार को सर्व किया होगा उन्नीस सौ बिरासी से लेकर और 2015-16 तक क्या आपने काम किया होगा? कहें तो एक कर्मचारी की भर्ती आप सही से नहीं ले पा रहे हैं। एग्जाम जब काउंसलिंग का डेट होता है, आप आ, आ, हजार से अधिक जो है 1200 के आसपास लड़कों का रिजल्ट देते हैं कि गलती से छूट गया था। एनसीएल आप नहीं मान रहे हैं, ये नॉन क्रीमी लेयर आपने एडवर्टीजमेंट में ये चीज़ दिया नहीं। काउंसलिंग से पहले जो है आप ये निकाल रहे हैं कि हमको 2014 से 2016 तक अपनी व्याख्या दे रहे हैं आप। कैसे आप आयोग हैं? आप, मुझे शर्म आता है कि ऐसे आयोग जो है बिहार में बने हुए हैं और ये दावा करते हैं कि हम बिहार को आगे लेके चलेंगे। आठ आठ साल से वैकेंसी आपने बैठा के रखा है। सारे डिपार्टमेंट में बिहार के सभी प्रखंड से लेकर सचिवालय तक में सीटें खाली हैं और आप जो है रोज नया पैतरेबाजी, रोज नया पैतरेबाजी, छात्रों को लड़ाने का काम कर रहे हैं। कितने छात्रों का मेरे पास मैसेज फोन आता है कि हम सुसाइड कर लेंगे, हम ये कर लेंगे, हम पागल हो जाएंगे, इतने दिनों से क्यों नहीं होगा कोई। सात साल आठ साल आप उनके जीवन का बर्बाद कर दिए, उलझा उलझा कर रखे। आप बताइए, आपने पीटी में मेंस में आपने पचपन साठ हजार के आसपास रिजल्ट दिया, आप काउंसलिंग में बुलाते हैं चौदह हजार लड़कों को, उस पर से भी पूरा हो नहीं पाया। आप सात साढ़े सात आठ साल लगाने के बावजूद भी मेरा पूरा दावा है कि आप तेरह हजार एक सौ बीस पदों को नहीं भर पाएंगे। और नहीं भर पाना आपकी काबिलियत पर, आपके काम करने पर, आपके ईमानदारी पर, आपके कर्तव्य पर, सभी पर प्रश्न खड़ा करता है कि आप जैसा नालायक, आप जैसा लापरवाह आयोग अधिकारी खोजने से कहीं नहीं मिल सकता। और यही लोग हैं जो बिहार की दुर्दशा में, बिहार के पिछड़ेपन में सबसे बड़े जिम्मेवार हैं। आप अपने कर्तव्यों को नहीं करते और आपके कारण पूरे राज्य में कर्मचारियों की बहाली लटकी हुई है, काम लटके हुए हैं, लोगों को पैर घिस जाता है, लोगों का प्रखंड में, अनुमंडल में और जिला में, सचिवालय में अपने काम कराने के लिए और अपने जो जायज मांग है उनको पूरा कराने के लिए। और आप हैं कि आराम से बैठे हुए हैं, खेल रहे हैं पॉलिटिक्स से, student student, NCL, non NCL, क्या क्या हाई कोर्ट में ये हो रहा है, वो हो रहा है। कैसे आप आयोग हैं, कैसे आप अफसर रहे हुए हैं? क्या यही बिहार की आप सेवा कर रहे हैं? बिहार का बंटाधार कर रहे हैं, बिहार को बर्बाद कर रहे हैं, बिहार के युवाओं को फ्रस्ट्रेट कर रहे हैं, आपस में लड़वा रहे हैं।
और कहा जाता है हम लोग को बिहार में कि आह लगता है, आह लगेगा आप लोगों को, बहुत खराब आह लगेगा। इसी तरह बात करें हम BPSSC दरोगा आयोग, 2446 जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं, कल उनका नोट आ गया कि अंततः उनकी ज्वाइनिंग होगी, लेकिन इस आयोग ने भी ऐसा ऐसा कुकर्म किया है जिसके कारण जो सिलेक्टेड हैं वो परेशान रहे, जो सिलेक्ट नहीं है वो परेशान रहे। सिलेक्टेडों की ऐसी स्थिति है कि वो ट्रेनिंग में भी जाएंगे तब भी उनको डर सताते रहेगा, क्योंकि कोर्ट में मामला सब फंसा हुआ है, क्या होगा क्या नहीं, सबको लेकर परेशान है। कैसे आप आयोग हैं, सारे को आईपीएस सर्व कर रहे हैं। सुनीत कुमार 1980 बैच के आईपीएस हैं, ये भी 30-35 साल बिहार को सर्व किए हैं। क्या ये, ये आप लोग क्या कर रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आता है। इतने इतने साल आप बहाली में लगा देते हैं। पूरी तरह से जो कहा जाता है ना कि पारदर्शिता जो रखनी चाहिए वो आप नहीं रख पाते हैं। किसी दोनों आयोग ने, दोनों आयोग ने न क्वेश्चन पेपर दिया, न आंसर शीट दिया, ना ओएमआर का कार्बन कॉपी दिया, न ही आरटीआई का जवाब देते हैं। पता ही नहीं चलता है कि हम लोग जो हैं क्या 1947 के पहले का भारत में रह रहे हैं या फिर 2021-22 के भारत में रह रहे हैं। 2005 में सूचना का अधिकार दे दिया गया, उसके बावजूद भी आप सूचना देने वाले नहीं होते हैं। पारदर्शी तरीकों का बात किया जाता है, एक इलेक्शन होता है तो इलेक्शन में हर एक फेज में पारदर्शिता रखा जाता है, जितने भी उम्मीदवार खड़े हैं उन हर एक उम्मीदवारों के सामने सभी कार्रवाइयां की जाती हैं। लेकिन आप कैसे हैं कि आप ये पूरे बिहार के चलाने वाले जो मशीनरी है उसके पार्ट पुर्जे हैं ये दरोगा BSSC से लिए जाने वाली भर्तियां, और उनकी भर्ती में आप इतना असंवैधानिक नियम कानून का फायदा उठाते हैं। 2213 में देख लीजिए, क्वेश्चन पेपर नहीं दिया गया, आंसर की नहीं दिया गया, ओएमआर सीट स्टूडेंट कॉपी आप रंगवाते क्यों हैं फिर आप? डर क्या चीज का आपको लगता है? इसका मतलब आप धांधली करते हैं, आपको पता है कि हम लापरवाह हैं, हम नहीं सुधरने वाले हैं, हम कुछ ना कुछ गड़बड़ी करेंगे ही करेंगे। धिक्कार है हमको आप जैसे आयोगों पर, और धिक्कार है कि बिहार को ऐसे ऐसे अफसर मिले हुए हैं जिन्होंने बिहार के बंटाधार करके रख दिया है। युवा बताइए, आप इतना फ्रस्ट्रेट करके, इतना पागल करके अगर इनका भर्ती करेंगे तो क्या ये आपके लिए ईमानदार कभी रह पाएंगे? क्योंकि इन्हें पता है, सारे एक एक सिलेक्टेड लड़के को पता है कि आयोगों ने गलतियां की है, गड़बड़ी की है, और यही कारण है कि वो छुप छुप कर ऐसे काम करते हैं, स्टूडेंट को धोखा देते हैं। धोखा वो स्टूडेंट को नहीं दे रहे हैं, पूरे बिहार को दे रहे हैं।
BSSC, BPSSC, मैं देख रहा हूं कि आखिर क्या हो रहा है। आखिर इसमें छात्रों को आप अंत में लड़वाने लगते हैं। आज चौबीस सौ छियालीस जो सिलेक्टेड दरोगा हैं और जो नहीं सिलेक्टेड हुए हैं वो एक दूसरे के दुश्मन बने हुए हैं। मुझे खबर चलाने में डर लगता है कि मैं अगर इनके फेवर में चलाऊंगा तो ये नाराज होके मैसेज करने लगते हैं, उनके आ, उनका खबर चलाता हूं तो वो नाराज होके मैसेज करने लगते हैं। और असलियत दोनों को पता है, दोनों ये बोलते हैं कि गलती तो आयोग की ही है, गलती बलंडर आयोग ने ही किया है, लेकिन हम क्या करें, हम भी बहुत दिनों से तैयारी में लगे हुए हैं। तो बिहार सरकार को चाहिए कि ये दोनों आयोग को भंग करे और निकम्मे जो रिटायर्ड ये अफसर बैठे हुए हैं इनके अध्यक्ष बन बन के उनको कान पकड़ पकड़ के बाहर करना चाहिए कि आप पर धिक्कार है हमको, आप लोग गुनहगार हैं कि आपने बिहार के युवाओं को, जवानियों को बर्बाद किया है, इनको लटका के रखा है और आज अंत में लड़वाने का काम कर रहे हैं आप। छात्र एक दूसरे को देखना नहीं चाहते हैं, एक दूसरे के कमेंट पर वो लड़ाई होने हो जा रहा है वीडियो में, ऐसा स्थिति हो गया है। क्या करे वो भी, क्योंकि उन सबको पता है कि ये आयोग ही विलेन नंबर वन है, जो कि शुरुआत पहले दिन से विलनगिरी कर रहा है, रंगबाजी कर रहा है दोनों आयोग। और सरकार को चाहिए इन आयोग को कड़ा से कड़ा सजा दिया जाए। ऐसा नहीं है कि इनको बस केवल हटा दिया जाए, इनके एक एक कार्यों की जांच की जाए, पूछा जाए, प्रश्न पूछा जाए कि आपने ऐसा क्यों नहीं किया, आपने ऐसे ऐसे संवैधानिक उपबंधों का पालन क्यों नहीं किया, गड़बड़ी हुई या नहीं हुई। छात्र तो आरोप लगाते हैं पैसे ले लेकर बहाली की जाती है, पैसे ले लेकर जो है वो पद दिए जाते हैं। मैं उनसे मैं नहीं मानता हूं, लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूं कि आप जो हैं क्वेश्चन पेपर नहीं देते हैं, आंसर शीट जारी नहीं करते हैं, आरटीआई का जवाब नहीं देते हैं, ये क्या साबित करता है? ये यही साबित करता है कि सच में इन वो जो कह रहे हैं वो बात सही है। आखिर उनके बीच से ही तो कैंडिडेट चुने जाते होंगे ना। तो मुझे बहुत अफसोस हो रहा है और मैं खुद परेशान हो गया हूं। हम सोचते थे कि जल्द से जल्द ये सब परीक्षा खत्म हो, अगला परीक्षा हो, हम उसके सिलेबस तैयारी इन सब के बारे में बताएं, न कि कोर्ट के मामलों में फंसे रहें। लेकिन आज ऐसी स्थिति हो गई है, छात्रों की ऐसी स्थिति हो गई है, उनकी बातों को सुन सुनकर, उनकी स्थितियों को देख देख कर मुझे काफ़ी परेशानी हो रही है। और मैं सीधे सीधे दोषी मानता हूं कि ये आयोग जो है, आयोग के अधिकारी हैं, वो निकम्मे हैं, लापरवाह हैं, कर्तव्यहीन हैं और धोखेबाज हैं और गद्दार भी हैं राज्य के।
पूरे राज्य के गद्दार हैं ये लोग और सजा तो इनको मिलेगा। कहा जाता है हम लोग के यहाँ कि जब सरकार सजा नहीं दे पाती है तो भगवान सजा जरूर देती है और मिलेगा जरूर। अगर आपने इतने लाखों युवाओं के आशाओं पर, सपनों पर, सपनों से खेलने का जो काम किया है उसका सजा मिलेगा ही मिलेगा। आपको नहीं मिलेगा तो आपके आने वाली आगे आगे आने वाली पीढ़ी को मिलेगा और आपको देखना पड़ेगा, बर्दाश्त करना पड़ेगा, उसका कोई उपाय नहीं होगा। बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, बहुत ही अफसोसजनक है कि बिहार, आज मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि बिहार को बर्बाद करने वाले सबसे अधिक पढ़े लिखे, जिसे हमारा समाज मानता है, यूपीएससी निकालने वाले बड़े-बड़े अफसर वही जिम्मेवार हैं बिहार के पिछड़ेपन के, बिहार के गरीबी के, बिहार के पलायन के, बिहार में अपराध के सभी चीज के दोषी वही हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।